हेलो सुडेंट्स, आज की हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है तो सभी बच्चे अपनी हिंदी की बुख, भाशा माधूरी, रफ कॉपी, फैंसी लेकर बैठ जाएं और ध्यान पूर्वक आज का सेशन अटेंड करें बच्चो आज का हमारा टोपिक है री की मात्रा आपको री की मात्रा पढ़ाने का उधेश्य यह है कि आपको री की मात्रा से जुड़े सभी शक्ष अच्छी तरह पढ़ने भी आ जाएंगे और लिखने भी आ जाएंगे बच्चो री की मात्रा हमेशा व्यांजन के नीचे लगती है तो आज हम करेंगे lesson number 8, page number 25 Part 8, री की मात्रा बच्चो ये री की मात्रा है जैसे हम C डालते हैं इसको ऐसे व्यांजन के नीचे डालते हैं देखें, for example क, क को री की मात्रा लगाई तो बन गया क्री, ग, क को री की मात्रा लगाई तो बन गया ग्री समझ आ गया न, आपको री की मात्रा clear हो गई है तो बच्चो पेस number 25 हम पहले कर चुके हैं तो आज हम करेंगे पेस number 26 पेस number 26 करने से पहले हम एक पार इसको read करेंगे कर टिल गय को री की मातरा लगाओ बच्चों पहले हम कर टिल गय लिखेंगे सबी वियंजल लिखेंगे कर खर फिर उसको री की मातरा लगाएंगे जैसे कर को री की मातरा लगाई तो बन गया करी कर को री की मातरा लगाई तो बन गया करी झ्री, ज्री, री, तो इस तरह आप अपनी रफ कॉपी पर पहले एक टिल किया लिखेंगे, फिर उसको री की मातरा लगाएंगे, और एक बात बेटा मैं आपको और बताना चाहती हूं, जिन व्यंजिनों को बेटा मैंने सर्कल की है, इन व्यंजिनों को री की मातरा नहीं ल लगानी क्योंकि इनसे हमारा कोई भी शब्द स्टार्ट नहीं होता है तो आगे हम करेंगे री की मात्रा वाले शब्द पहले हमने बिटा री की मात्रा लगानी सीखी अब री की मात्रा वाले शब्द बढ़ेंगे री तक को चोटाऊ, रितू, सीजन, री कश्या को चोटी, रिशी, सेंट, सेंट, एस ए, आई एंटी, सेंट, री चको आ, रिचा, बिटा, रिचा किसी गरल का नेम होता है, तो हम इसको नाउन लिखेंगे, री कश्या, बिटा, रिचा बैल को बोलते हैं, ओ, ओ, एक्स, ओ, और रिचा बिटा कोई बॉइस का भी नेम होता है, तो अगर हम बॉइस का नेम लिखेंगे, तो यह आए जाएगा नाउन, तो क्लियर हो गए ना सबको री की मात्रा वाले शब्त, तो आगे हम आएंगे, पेस संबर 26 पे, पढ़कर अंतर जानिए, बच्चों, यहाँ पे इसके साथ कोई भी मात्रा नहीं दी, और उसके सामने देखिए, म, म को री की मात्रा लगाई तो बन गया, म्री, ग, म्रिग, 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 म्रिग गोता है हिरन, जिसको इंग्लिश में बोलते है, डियर, डियर, मत, मत, म को री की मात्रा मृत मींस मेंट मरा हुआ, dead D E A D, dead वक्ष, वक्ष वकुरीकी मात्या, व्रिक्ष व्रिक्ष, व्रिक्ष होता है पेड, tree T R W T स जन, स जन स स कुरीकी मात्रा, स्री जन, स्रीजन स्रीजन मींस की रेट? C R E A T E P P K P P K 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 होते हैं द्यालू काइंड के आये एंडी काइंड तो बच्चों पढ़कर अंतर जा नहीं समस आ गया आपको रीकी मात्रा क्लियर हो गई है तो आगे हम करेंगे पढ़िए अजे मृधु भाशी बन मको रीकी मात्रा मृधु दको चोटा उदू भको आक्षको बढ़ ई भाशी मृधु भाशी मीनस वेटा soft spoken S-O-F-P soft S-P-O-K-E-N spoken मको रीकी मात्रा तरी मात्री पको चोटा उदू इ पित तको रीकी मात्रा पितरी की आग्या का पालंकर मको रीकी मात्रा मृधु दको चोटा उदू लम्री धुल बन ह को रीकी मात्रा हरी द यहर दिय मिनस दिल H-E-A-R-T हाड विशाल बना बेटा इस शिशान के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है इसको क्या कहते है पून्विरा जब हमारा हिंदी में वाक्या फिनिश होता है तो तब हम इसको लगाते हैं व कुरी की मात्रा व्री थको आ व्रिथा व्रिथा वता बेटा पेकार मत गूम घ कुरी की मात्रा ग्री अणा ग्रीना ग्रीना मेंस किसी से नफरत करनी हेट हेट मत कर तरहां तरहां की अकरिती बना बेटा अकरिती बढ़ा आ ककुरी की मात्रा ग्री तको चुटी थी अकरिती मी शेप्स एस एच एप्स शेप्स क ककुरी की मात्रा क्री प अन क्रिपन मिसर मत बन द्रिन रह नरिप की आग्या का पालन कर मेटा नरिप कोता राजा किंग के आए एंजी किंग बड़ा आग्या को आग्या ओबे ओबी इवाई ओबे न दको बड़ी इ नदी नदी मिस रिवर तर्ट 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 किनारा पर वरिक्ष तथा समीप ही एक कुटिया थी मेटा समीप समको बड़ी इ मीप समीप मिन्स नियर एन ए ए ए आ नियर कुटिया तकुटिया मिन्स हट एच यूटी हट बड़ा समझ आ रही है ना क्लियर हो रही है ऐसे बात ने गर पे भी आपने रिटिंग करनी है कुटिया एक रिशी की थी बटा यह देखो यहां पर पहले लिखा उन्होंने री श्यक को चुटी रिशी यह देखो जो री की मात्रा उन्होंने ब्ल्यू किया क्लियर हो गे ना आपको रिशी का नाम त्री पाल था रिशी का एक म्रिग था म्रिग मिन्स हीरन डियर म्रिग त्रिन खाता था बिटा त्रिन होता है घास जी आर ए डबल एस क्रास तो बच्चों पेज अमबर 26 की आप गर से फिर से लिडिंग करेंगे अब हम करेंगे करेंगे हमें व्यांजन दियें बीच बीच में कर मत तो हमने इसको री की मातरा लगाने जैसे कर को री की मातरा लगाई तो बन गया क्री म को री की मातरा लगाई तो बन गया म्री त्री ब्री प्री री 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 द को री की मातरा लगाई तो बन गया द्री री श्री तो सबस आगी नहीं सबको एक्सेशाइस नाइज में तो सुन्दर हंड़ा हैं के नीचे आप इसको लिखेंगे और नेचिस एक्सेशाइस नंबर जबके मात्रा कर ठीक शर्प्त बनाइए यहां पर उन्हों दियुक्रें आप यहां पर उन्होंने में शर्प्त दी कि जैसे लेटर वर्ड्स म, ग, म, अब अब अमनेश को रीकी मातराल गाओ ते क्सित्रला गा मतर थे जिए बेटा यहां पर उन्हों ने आपको pictures दी है और यहां पर fillups दी है आपने picture को देखके fillups fill करने हैं यह देखिया फर्स चीज डैश मत पकड़ फर्स picture देखे किसकी है ही रन वेरी गुड़ पर अब हम इसको री की मतरा लगाएंगे तो क्या वनेगा म्रिग वेरी गुड उससे डैश पर चर्ड सेकिंड पिचर इस व्रिक्ष डैश की अग्यामान राजा नो राजा हम राजा नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे नरिप डैश क्रिशी कर क्रिशक क्लियर हो रहा है सुंदर राइटिंग में सभी ने काम करना है exercise number 4 वर्णों को ठीक्रम में रखकर शब्द बनाएए बिटा जंबल वर्ड्स दी है आपने इसको क्रेक्ट करके लिखना है प नरी ये कोई हमारा शब्द नहीं बन रहा तो इसको क्रेक्ट करके लिखेंगे नरिप क्रिशक जागरिती मृत क्रिपया सद्रिश्य तो बच्चो आपको सेज़ पार्ट क्लियर हो गया ना सभी को सुन्दर सुन्दर हैं ड्रेटिंग में आपने ये करना है तो आज अब ने किया है पेस जंबर 26 और 27 घर पर ये आप काम करेंगे और इसकी रिदिंग भी करेंगे और इसकी डिक्टेशन वर्ड्स भी अपने मातापिता से चेक करवाएंगे तो अगली कक्षाम में हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए गुट बाई टेक कियर